biggboss16 जैसे बड़े रियलिटी शो पर भारी पड़ चुकी हैं shehnaaz Gill. क्या कुछ खास हुआ है बताएंगे हम आपको अपने इस video में पूरी बात, तो आप video को एंड तक ज़रूर देखिए। लेकिन उससे पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिए और अगर आप चाहें तो मुझे Instagram पे भी फॉलो कर सकते हैं, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। भाई biggboss16 चल रहा है और हर तरफ चर्चे हो रहे हैं हमारी Shehnaaz के। हर सोशल मीडिया पेज पर आप देख सकते हैं shehnaaz Gill की खबरें छाई हुई हैं, हर तरफ सिर्फ और सिर्फ Shehnaaz का जलवा बिखरा है। ये देखकर कहीं ना कहीं मेकर्स भी एक बार चिंता में ज़रूर पड़ जाते हैं कि भाई आखिर ये हो क्या रहा है। ये बात सच है कि shehnaaz Gill को सबसे ज़्यादा सफलता biggboss 13 के बाद ही मिली, उनकी फ़ैन फॉलोइंग हद से ज़्यादा बढ़ चुकी है और बढ़ती ही जा रही है। ये अपने आप में एक बहुत बड़ी बात है। जब biggboss चल रहा होता है तो उसमें आने वाले कंटेस्टेंट का अपना एक पीआर एक्टिविटी होता है, जिसके चलते वो बहुत ज़्यादा हाइप में बने होते हैं। ट्विटर पर देखें या Instagram पर हर तरफ उनके चर्चे होते हैं। biggboss चल रहा होता है जब, लेकिन अभी आलम यह है कि biggboss 13 से निकलने के बाद भी हर तरफ सोशल मीडिया पर सिर्फ और सिर्फ Shehnaaz के ही चर्चे हो रहे हैं। यहाँ पर अगर हम बात करें ट्विटर की, तो ट्विटर पर इंगेजमेंट रेट के अकॉर्डिंग एक लिस्ट सामने आई है और नंबर 7 से इस लिस्ट को अगर हम देखें तो नंबर 7 पर है रश्मि देसाई, नंबर 6 पर है हिना खान, 5 पर है सुरभि ज्योति, नंबर 4 पर है रुबीना दिलैक, नंबर 3 पर है हिमांशी खुराना, नंबर 2 पर है तेजस्वी प्रकाश जो कि लास्ट सीजन की विनर रह चुकी है, और नंबर 1 पर है shehnaaz Gill 4.85% ट्विटर एंगेजमेंट रेट के साथ, जो कि अपने आप में बहुत ज़्यादा है। और यहाँ पर अगर biggboss16 के कंटेस्टेंट की बात करें तो कोई भी टॉप 7 में नहीं पहुंचा है। ये भी मेकर्स के लिए एक बहुत चिंता का विषय है, क्योंकि मेकर्स इन्हें ट्रेंड में बनाए रखते हैं, जो कि करंट पार्टिसिपेंट होते हैं biggboss में, उनके लिए बहुत सारे ट्रेंड्स चलाए जाते हैं। लेकिन यहाँ तो भाई मामला उल्टा ही है, ट्विटर पर भी छाई है shehnaaz Gill. तो अब हम ये कह सकते हैं कि biggboss के मेकर्स की एक नहीं चलती भाई Shehnaaz के आगे और उनके फैंस के आगे। तो इस तरह से Shehnaaz भारी पड़ चुकी हैं biggboss16 पर भी। क्या कहेंगे आप इस बारे में? comment में आकर हमें जरूर बताइए। हमारी video psnd आई हो तो video को लाइक करके ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए और चैनल सब्सक्राइब जरूर कीजिए लेटेस्ट अपडेट्स के लिए। Thankyou guys.